परमसतकार्योग, श्री सद्ग्रु जी दी साझ जी निवा जी साध संगर जी, एक वार रसण पवित्तर करिए, सब प्रेम सतकार न लाखिए, तांश्री सद्ग्रु राम संग् जी साथ संगर जी आप जी इस जप परियोग विद शामिल होके नाम जबके अपनी रूहान पवित्तर कर रहे हो अपने विच्चो ही कई पजंदिया मूरता हो निबड़ दे हन एसे तरह एक पजंदी मूरत दी साखी आप जी ना सांजी करन जा रहा है ओस मूरत दा ना सी सांत जवाहर सिंग मिर्जेवालिये सांत जी एक ऐसे महापुरक सन जिना ने अंतिम समासा तक जा तक ओना दी चिता साड़ नहीं गई ता तक ओना ने पजंद कीता स्री सद्गरु जीदा हुकम मन्या पच्मी पंजाब दे एक पेंड मिर्जेवाली विच अठारा सो छ्याली इस्वी विच आप जीदा जनम एक हिंदू जट्टां दे प्रवार विच होया इह प्रवार पावें हिंदू जट्टां दा सी पार इह सखी सर्वर नू मानदे सन पंजाब दे कई पेंड कई जिले जिमें तो उंकल थे नगाहा जिना विच सर्वरीय पीरां दे मेले लागदे हन उनना नू सर्वरीय पीरां दे नानाल जोड़या जानदा है जदो कोई नवा बच्चा जमदा है ता सरवरिये पराईनू सादके उस्दे काने वेच टाहर दवाँ दे हन एह सब को बालक जवाहर नाल भी होया बालक जवाहर ने जद अपनी सुद्ध बुद्ध संबाली उस समय श्री सद्गरू राम सिंग जीदा जास सारे संसार विच फैल चुका सी बालक जवाहर हुन गब्रू हो गया सी ओहो जमांदरू सरवरिया सी पर उसनू सपने वेच एक अदूती मूर्ती श्री सद्गरू राम सिंग जी दे चिटे बस्तर पहनी गाल विच उन दी माला लंबा स्रीर तजस्वी मूरत दे दर्शन होंदे सन आप इस मूरत दर्शना नो लोच दे सन इस मूरत दर्शन करन ली व्याकुल हो जांदे सन एक वार श्री सद्गुरु राम सिंग जी ने अमरीज सर दीप माला विके दर्शन दिते उस्तो बाद सद्गुरु राम सिंग जी ने अमरीज सर गुज्रा वाला स्याल कुट आज जिलियां दा दौरा कीता अगले साल दा होला माना वाले होना सी ता संत जमीत सिंग जी गिल्ला वाले जो शिरी सद्गरु राम सिंग जी दे गुरुपाई अते सैनिक जीवन दे साथी सन ओना दे पेंड विके मागी दा मेला होना सी उस्तो बाद शिरी सद्गरु राम सिंग जी ने पन्नव पेंड विके दर्शन दित्ते पन्नव पिंड हो ही है जित्तों दे सांत लहना सिंग जी पन्नव होई हन अमरी सर साके वाले शहीद जद श्री सद्गरु जीने दर्शन दिते ओधों खबर आलेद वाले दे सारे पिंडा विच पौँच गई सी स्री सद्गरु राम सिंग जी दी कीती दा जास सुनके संत जवाहर सिंग जी दे मान विच दर्शन करन दी मनु कावना होई भी मैं दर्शन करां जाके किते यह ओही ना होन जिना दे दर्शन मिनु सुपने दे वेच हुन दे हन सांत जी राह विच गिंटियां मिंटियां कर दे हुए जा रहे सन कि है सच्चा गुरू होएगा कि या कोई पत्ते बाज सांत जी ने अपने मान विच सोचे आ कि जे है सच्चा गुरू होएगा ता मेरी बाह फाड़के मेनू अवाज लगाएगा सांत जी ने ज़ाद मत्था टेकिया ओस समय श्री सद्गरू राम सिंग जी ने बाह फाड के अवाजा दिता जवाहर सिंगा हजे भी से कबा नविच कोई देर है सांत जी इन्नी गल सुनके ही मस्ताने हो गए सांत जी उच्ची उच्ची कहन लग पए कि एही ओह मूरत है जिसने मेनू दर्शन दे के निहाल कीता है जिसने मेनू तारना है सांत जी ने अमरित शक्या सिंग सजे नाम लेया जदों सांत जी ने अमरित शक्या ओधों लोका ने सांत जी दे का तक खबर पुजा दिती सी के हे कुका बन गया है संता दी माता वैन पॉण लगी आखन लगी कि हाय वे लोको मैं उजड गई मेरा पुत्तर मार गया पुत्तर कूका बन गया मेरा लोकी अफसी सोस करन करे पूजण लगे संत जी जदो उना दी माता वैन पा रही सी उदो संत जी नू महसूस हो रहा सी कि मेरा ता नवा जन्म होया है जद एह गल सौहरे परवार विच पुजी संता दे कूके बनन दी गल ओधो सौहरे परवार ने आखिया कि एह ता कूका बन गया है हुनसी अपनी तीस नाल नहीं तोरनी जे एहे कूकें वाली काच लाहेगा गुरू राम सिंग तो परे हटेगा ताहीं अशी इसनू अपनी ती तोरांगे संती जी ने आखिया कि मैं कूका ही रहाँगा मैं कूकें वाली काच लाहेगा मैं सिरी सद्गरू राम सिंग जी तो बेमुख नहीं होना तुसी अपना पड़या विचारो मैं कुका ही रहांगा पांज साल सोहरा प्रवार एसे गलते अड़या रहा काच्छल होनी है संत जी दी पांज सालाँ बाद संत जी दा मुकलावा दित्ता होना ने कुड़ी पांज सालाँ बाद तोरी सांत जी एना पज़ा सालां वेच अपनी आत्मिक शक्ती नुँ वदा ओंडे लई तपस्या करन लगे सांत जी नी तपस्या वेच सबतो पहला विगन सी नीद सांत जी ने सबतो पहला मूर्चा नीदे खिलाफ लाया सांत जी रात नू किली दे नाल अपने केस बन लणे अथे जदो नीद ओनी चटका वज़ना ते सांत जी द्वारा उठके पजन करन लाग पेना जदो इस नाल भी गल ना बनी सांत जी दर्या विच खडो के पजन करना शुरू कीता फिर सांत जी खूधी चलन ते पैरा पार बैठके पजन करना शुरू कीता जद पजन कर दे सन नीद आजानी विच डिग पेना फिर बाहर आके द्वारा पजन करन लाग पेना सांत जी दस दे हुन दे सन कि जदो शिरी सद्गरू राम सिंग जिने मिनू पजन दिता उदो सद्गरू राम सिंग जिने केहा सी कि एक वी स्वास बिर्था नहीं जाना चाहिदा स्वास स्वास पजन करना है जद तक चिता चंगी तरह साड़न आजावे उदो तक पजन करना है सांत जी आख दे सन कि मैं एक वी वार पजन लें तो बार अपनी पेठ जमीन ते नहीं लाई कि किते मैंनू नीद आजवे अते शिरी सद्गरू राम सिंग जिदा हुकम ना मन्या जावे सांत जी पराए हक बगाने चीज़ां अनकमाईयां चीज़ां दे बहुत खिलाफ सन एक वार सांत जी अपनी पेठ कर गए ते उते सांत जी ने बोती दा दुद पीता बोती दा दुद सांत जी नू माफक सी सांत जी ने अपनी पेठ कहा कि यह बोती दा दुद किसे ब्राए दे खेद विचो बोती दा डी चोके ना आवे ताही मैं ऐस दा दुद पीवांगा फिर सांत जी जा दोद पीन दे सन एक दिन बोती किसे होर दे खेट विचो चोगे आई ते फिर सांत जी दी बिर्ती ना लगी सांत जी ने अपनी पैन नो किहा कि तेरी बोती हुण चोगे आई है चारे आई है अधे फिर संता ने माफी दिती उस्तो बाद सांत जी जदों अपने अंतिम समें सांत जी ने अपने आंडियां गवांडियां इस्ते दारानों कठा कीता अधे आखिया कि जदों मैं मार जावांगा मेरा हाथ चालदा रहेगा माला चाल दी रहेगी, रसना भी चाल दी रहेगी, तुसी एहे ना सोचना कि बाबा दे जोदा है, तुसी ससकार कार देना सांत जी दा जो दो ससकार होया, देह साड़ गई, ओस समय ही माला चुटी सी सांत जी ने अपना सारा ही जीवन श्री सद्गुरू राम सिंग जीदा हुकम मान के निवाया सांत जी हमेशा ही श्री सद्गुरू राम सिंग जीदा हुकम मान दे सन इनना कुछ कहके खिमारा जाचाखां सत्ष्रीयका